ये मेरी अपॉर्चुनिटी है, ये पेनल्टी स्कोर करूँगा एंड मेरा नाम हिस्ट्री बुक्स में याद रखा जाएगा। <clears throat> नॉट नॉट ये प्लान नहीं था बट कोई बात नहीं। So hello there guys and welcome to the first installment of what the football तो व्हाट द फुटबॉल एक हमारी सीरीज रहेगी जो हम हर हफ़्ते निकालेंगे, जिसमें हम प्रीमियर लीग और बेसिकली फुटबॉल वर्ल्ड में होने वाली हर एक चीज़ को देखेंगे एंड कुछ फनी क्लिप्स एंड कुछ फनी वीडियोस को देखेंगे एंड वेल जैसे आपने देखा उस तरीके से उनके रिएक्शंस देंगे। लेट्स बिगिन तो सबसे पहले चलते हैं हम लोग एवर्टन पे, जिनने वेस्ट ब्रॉम को फाइव थ्री हराया है बट उसमें डोमिनिक कैल्वर्ट लुइन का रोल एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल था बिकॉज़ डोमिनिक कैल्वर्ट लुइन ने हैट्रिक स्कोर की अपनी पहली एवर्टन शर्ट में। All well props to Dominic Calvert Lewin बहुत टैलेंट है बंदे में keep going other than that James Rodriguez midfield boss कर रहा था एंड <clears throat> यहाँ पर उसकी प्रीवियस टीम जो रियाल सोसिएडाड से वन वन ड्रॉ की है, उसे काफ़ी रिग्रेट हो रहा होगा हैमिस को बेचना। Other than that moving on Leeds United four three Fulham के खिलाफ जीती है। अब इसमें हमको ये चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आता है। पिछली बार वो फोर थ्री आ रहे थे, अब वो फोर थ्री जीते हैं। बट उनने इस मैच में भी एक पेनल्टी दी है। लीड्स जो भी गोल्स कंसीड किए, वो उनने अपनी गलतियों से कंसीड किया है। फुलम की इतने अच्छा प्ले नहीं था, पूरा गेम लीड्स ने डोमिनेट किया, बट फिर भी फुलम ने गोल स्कोर किया तीन। तो इससे हमें समझ में आता है लीड्स डिफेंसिवली बहुत वीक है, गोइंग फॉरवर्ड बहुत एक्सीलेंट है। Moving on Manchester United were turned. Wilfried Zaha दो गोल्स एंड टाउनसेंड की एक गोल से मैनचेस्टर यूनाइटेड ओल्ड ट्रैफर्ड पे अपना ओपनिंग मैच सीजन का हार गई है थ्री वन। <clears throat> इससे ज़्यादा आई डोंट थिंक मैं कुछ बोल सकता हूँ इस बारे में। Arsenal two one West Ham से ऑलमोस्ट ड्रॉ करते करते रही थी, लेकिन आर्सेनल ने लास्ट में एक गोल स्कोर किया, जिस वजह से उन्होंने एक टू वन विन और तीन पॉइंट्स पूरे सिक्योर किए। साउथ हैम्पटन फाइव टू जीत हारी है टॉटनहम से। टॉटनहम के लिए चार गोल स्कोर किए सॉन ने, जिन चारों का असिस्ट दिया था हैरी केन ने, और हैरी केन ने खुद भी अपने लिए एक गोल स्कोर किया, जो देखकर <clears throat> काफ़ी मज़ा आया हमें। तो उसके सिवाय चेल्सी लेस्टर के खिलाफ टू नील हारी है, जिस गेम में केपा ने केपा किया। <clears throat> देख लीजिए क्या किया केपा ने।
And see where he can pass. And Liverpool are two up. Wow. Next, oh, Kepa has passed it to Mane. Horrible moments, yet one more horrible is to look up and see where he can pass. Moments, yet one more horrible more.
क्रिस्टनसन ने एक ऐसा फाउल किया जिसकी शायद कोई ज़रूरत भी नहीं थी उस मोमेंट पे। Exact stroke of half time पे जब वो लोग मैच अच्छा चल रहा था, नील नील स्कोर था, अगर माने स्कोर भी कर देता तो भी कुछ बहुत ज़्यादा नहीं होता, क्योंकि उनके पास पूरा एक हाफ था, बट टेन मैन से एक हाफ में रिकवर करना इज़ ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल किसी भी टीम के लिए। मूविंग ऑन, मैनचेस्टर सिटी ने वुल्व्स को थ्री वन हराया, जिसके बाद फिल फोडन का <clears throat> ये वाला ट्वीट आया।
आ, या राइट पिछले के पिछले हफ़्ते तो कुछ अलग बिज़नेस पे थे भाई साहब but <clears throat> leaving that Gabriel Jesus ने भी एक गोल स्कोर किया है काफ़ी अच्छा जिससे गेब्रियल हिजूस सीज़न वापस ऑफ़ एंड रनिंग हो गए हैं एंड अग्वेरो की इंजरी से उसको अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही है जो काफ़ी अच्छा है for a young striker like him Kevin De Bruyne ने भी एक गोल स्कोर किया पेनल्टी स्पॉट से। तो मैनचेस्टर सिटी ने वुल्स को एक कंफर्टेबल थ्री वन डिफीट दिया। ऐसा नहीं था कि वुल्स के पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं थे बट वुल्स के पास जब अपॉर्चुनिटी थे, उनने अपनी अपॉर्चुनिटी कंप्लीट नहीं की, उनने गोल स्कोर नहीं किया। Now to the next segment of the league यहाँ हम देखेंगे Sunday league videos funny clips and more आज का ये वीडियो जो आपको देखने मिल रहा है, ये ये मुझे ट्विटर पे मिला था एंड इस वीडियो की बात ही कुछ अलग है। तो चलो साथ में देखते हैं। सो, जो टीम यहाँ पर रेड में है उसे एक इनडायरेक्ट फ्री किक मिली थी जिसकी वजह से वो लोग बॉक्स के बाहर से खेल रहे थे। एंड टीम इन ब्लू ने अपनी वॉल गोल पे बना दी है उनका कीपर बॉक्स के यहाँ मरी मछलियों की तरह। <laughs> ओ भाई। एल्सवेयर जर्मनी में बायर्न म्यूनिक ने अपनी आर्च राइवल शालका को एट नील हराया है, जिसमें डेब्यूटेंट और एक्स शालका प्लेयर लीरॉय साने ने एक गोल स्कोर किया है एंड आई थिंक दो गोल्स असिस्ट किए थे। अमेजिंग परफॉर्मेंस बायर्न म्यूनिक की एंड इस बार लग रहा है they'll well they'll again walk the league इसीलिए जर्मन लीग को फार्मर्स लीग भी बोलते हैं हम। मूविंग ऑन यूवेंटस ने सैम्पडोरिया को थ्री नील हराया है and after a very long time Juventus का फुटबॉल बोरिंग नहीं था। ओह दैट्स अमेजिंग शायद इस सीज़न हमें काफ़ी मज़ा आएगा यूवेंटस का फुटबॉल देखने में एंड सीरिया देखने में जनरली बिकॉज़ मिलान ने टू नील हराया बोलोनिया को and both the goals were scored by the god himself Zlatan Ibrahimovic and इसी थीम पे फिनिश करते हैं डॉर्टमंड के साथ, जिन्होंने बोरुसिया मुनशेनग्लैडबैक को थ्री नील हराया है एंड तीनों गोल स्कोर किए थे अर्लिंग Haaland ने। वाओ एंड जेडन सैंचो ने काफ़ी अच्छा असिस्ट प्रोवाइड किया था इस गेम में। इस वजह से हम बोल रहे थे यूनाइटेड को, अगर फिर से थ्री वन नहीं हारना क्रिस्टल पैलेस से तो उनको सैंचो जैसा कोई एक अच्छा राइट विंगर चाहिए। सो आई थिंक आज के लिए इतना ही होगा। First edition of what the football में। आई होप आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। काफ़ी टाइम लगा है, काफ़ी मेहनत लगा है इस वीडियो के लिए। तो यार लाइक कर दो सब्सक्राइब कर दो and keep loving the channel keep supporting जिन लोग भी कर रहे हैं। नए लोग अगर हो तो do subscribe to the channel and see you guys until next time. चलो बाय बाय।